नमस्कार मित्रों, somvati amavasya के दिन जरूर करें इन चीजों का दान, मिलेगा भाग्य का साथ। हिंदू पंचांग के हिसाब से सभी तिथियों को महत्वपूर्ण माना गया है। वहीं अमावस्या तिथि का भी विशेष महत्व बताया गया है। सनातन धर्म में सभी तिथि का खास महत्व बताया गया है। वहीं पूर्णिमा के साथ-साथ अमावस्या तिथि को भी शुभ माना गया है। इन तिथियों में विधिवत रूप से पूजा अर्चना करना उत्तम फलदायी माना गया है। पंचांग के अनुसार अमावस्या तिथि के दिन भगवान शिव की पूजा करने का विधान है। बता दें, इस साल 2 सितंबर को somvati amavasya है। सोमवार के दिन पड़ने के कारण इसे somvati amavasya कहा जाता है। इस दिन भगवान शिव की विशेष पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन की गई पूजा से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मनोकामनाएं पूरी करते हैं। somvati amavasya को पितरों का तर्पण करने का भी विशेष महत्व है। मान्यता है कि इस दिन पितरों को तर्पण देने से उन्हें मुक्ति मिलती है। इस दिन दान करना बहुत शुभ माना जाता है। विशेष रूप से गरीबों को भोजन, वस्त्र आदि दान करने से पुण्य मिलता है। somvati amavasya के दिन करें अन्न का दान। somvati amavasya के दिन भगवान शिव की पूजा विधिवत रूप से करने का विधान है। इस दिन अपनी श्रद्धा के अनुसार चावल, गेहूं, शक्कर आदि चीजों का दान कर सकते हैं। इससे व्यक्ति को उत्तम फलों की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही जीवन में चल रही परेशानियां दूर हो जाती है। somvati amavasya के दिन करें वस्त्र का दान। somvati amavasya के दिन वस्त्रों का दान करना उत्तम फलदायी माना जाता है। इस दिन भगवान शिव की विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद आप सफेद वस्त्र का दान जरूर करें। ऐसा करने से पितृ पर प्रसन्न होते हैं, साथ ही पितृदोष से भी छुटकारा मिल जाता है। somvati amavasya के दिन करें काल तिल का दान। somvati amavasya के दिन तिल का दान करना अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि तिल का दान करने से व्यक्ति को पितृदोष से छुटकारा मिल जाता है। साथ ही घर परिवार में सुख समृद्धि और संपन्नता भी बनी रहती है। इसके अलावा तिल का दान करने से जातक के कार्य सिद्ध हो सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करें।